हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज मैं आपको फॉर्मूला डिराइव करके बताऊंगा, अगर हमारे पास दो PARALLEL LINES है तो उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो कैसे निकाला जाए, उसका जो फॉर्मूला होता है उसको डिराइव करने का जो तरीका है वो मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद एक हम प्रॉब्लम लेकर उसको समझाऊंगा कि कैसे डिस्टेंस निकाला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो PARALLEL LINES होती है उनको हम समझ लें। सो सपोज अगर मैं इक्वेशन लूँ a one x plus b one y plus c one equals to zero, ये एक लाइन की इक्वेशन है। दूसरी a two x plus b two y plus c two, ये बराबर ज़ीरो। तो अगर ये दोनों लाइंस, लाइन एल वन जो है वो पैरेलल है लाइन एल टू के, इसका मतलब ये है कि a one by a two ये, ये बराबर होना चाहिए b one by b two, और ये कोई भी एक कांस्टेंट वैल्यू हो सकती है। अगर ऐसा है तो हम बोल सकते हैं कि ये तो दोनों लाइंस है, ये दोनों PARALLEL LINES है। अब PARALLEL LINES के बीच में डिस्टेंस कैसे निकाला जाए उसके लिए ये जो कंडीशन है उसे हमें समझना है। तो यहाँ पर मैंने कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाई हुई है और दो PARALLEL LINES भी यहाँ पर ड्रॉ कर दी है। अब अगर हम इन दोनों PARALLEL LINES का ओरिजिन से डिस्टेंस ले, और डिस्टेंस भी कैसा होना चाहिए, एकदम परपेंडिकुलर। तो लाइन L1 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओरिजिन से ले और लाइन L2 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम ओरिजिन से ले, तो इनके बीच के जो डिस्टेंस का जो डिफरेंस होगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो d2 माइनस डी वन होगा वो होगा distance between these two PARALLEL LINES। तो हमें करना क्या है, जो भी दो लाइंस है PARALLEL LINES, उन दोनों का ही जो ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना है और उसका डिफरेंस लेना है। तो उन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगा PARALLEL LINES के बीच में वो हमारे पास आ जाएगा। अब मैंने आपको शुरू में बताया कि जो PARALLEL LINES होती है उनके अगर हम x और y के जो कोफिशिएंट्स है उनका अगर हम रेशियो लें तो वो हमेशा कांस्टेंट आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम इक्वेशंस की बात करें तो इनके जो x और y हैं इनके जो कोफिशिएंट्स है वो सेम होते हैं। किसके? PARALLEL LINES के सेम होते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कि वो प्रोपोर्शनल होते हैं। ठीक है, तो ये दोनों भी जो मैंने लाइंस बनाई हुई है ये भी कैसी है, PARALLEL LINES है। और इन दोनों लाइंस का हम ओरिजिन से डिस्टेंस निकालें तो इसको L1 बोल देते हैं, इसको L2 बोल देते हैं। तो डी वन पहली वाली लाइंस के लिए ओरिजिन से जो डिस्टेंस है वो है, तो वो बराबर होगा a into zero plus b into zero plus c one upon under root of a square plus b square. और इसी तरीके से अगर हम जो लाइन एल टू है इसका ओरिजिन से डिस्टेंस निकालें तो वो आएगा a into zero plus b into zero plus c two upon under root of a square plus b square. और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वही होगा डिस्टेंस इन दोनों PARALLEL LINES के बीच में। तो डिस्टेंस जो है वो बराबर हो जाएगा mod of c one minus c two upon under root of a square plus b square. ये हमारे पास फॉर्मूला डिराइव हो गया दो लाइंस के बीच में जो PARALLEL डिस्टेंस होता है उसको निकालने के लिए। अब इसको हम, अ, यूज कैसे करेंगे, अगर हमारे पास PARALLEL LINES गिवन है तो वो हम देखते हैं। तो इतना जो पार्ट है ये अब मैं रब करने जा रहा हूँ। तो ये जो पर्टिकुलर एग्जाम्पल इसमें हमें दो, अ, इक्वेशंस गिवन है और उनके बीच में हमें डिस्टेंस निकालना है। अब ये जो दोनों लाइंस है वो PARALLEL है, क्योंकि हम यहाँ पर देखें टू बाय फोर निकालें और थ्री बाय सिक्स निकालें, ये दोनों ही किसके बराबर आएगा वन बाय टू के। तो a one by two equals to b one by b two, तो ये दोनों लाइन्स हो गए PARALLEL। और PARALLEL LINES के लिए जो फॉर्मूला है वो इन दोनों इक्वेशंस को यूज करके बनाया गया है। तो हमें सबसे पहले, अ, जो इक्वेशंस है उसको इस फॉर्म में लाना है, मतलब x और y इनके जो कोफिशिएंट्स है वो हमें बराबर करने होंगे। कैसे करेंगे बराबर, जैसे फर्स्ट वाली इक्वेशन में तो टू और थ्री ये दोनों प्राइम नंबर्स है, तो, अ, जो सेकंड वाली इक्वेशन है उसको, उसके जो x और y के कोफिशिएंट है उसको भी हमें उस फॉर्म में लाना है। तो सेकंड इक्वेशन को अगर हम टू से डिवाइड कर दें, सेकंड इक्वेशन को हम टू से डिवाइड कर दें तो हमें मिलेगा डिवाइडिंग, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ dividing second equation by two, हमें मिलेगा two x plus three y plus one plus one equal to zero. अब यहाँ पर सी वन की जो वैल्यू है वो हो गई फाइव के बराबर, सी टू की जो वैल्यू हो गई वो हो गई, वो हो गई वन के बराबर, ए की वैल्यू हो गई टू के बराबर और बी की वैल्यू हो गई थ्री के बराबर। ये हम फॉर्मूला यहाँ पर, अ, जो वैल्यूज है वो इस फॉर्मूले में पुट कर दें। So mod of five minus one upon mod of under root of two square plus three square. So हमें यहाँ पर मिलेगा four upon, uh, under root of, uh, four plus nine कितना हो जाएगा, uh, थर्टीन।
सो ये, अ, डिस्टेंस जो इन दोनों PARALLEL LINES के बीच में होगा वो कितने यूनिट्स के बराबर होगा, फोर बाय थर्टीन। ओके, सो ये था, अ, derivation distance between two parallel lines, और एक एग्जांपल से मैंने आपको फॉर्मूला कैसे यूज करना है वो भी मैंने आपको बताया। So I hope that this video will be helpful for you. और आपको वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.